नमस्कार साथियों, मैं आपका साथी दिनेश बोरा, आप rajasthan Tak देख रहे हैं। राजस्थान में अगला मुख्यमंत्री यानी नया मुख्यमंत्री कौन होगा, इसको लेकर लगातार सस्पेंस बना हुआ है। आज बीजेपी की ओर से तीन पर्यवेक्षक हैं जो कि नियुक्त किए गए हैं। ऐसा बताया जाता है कल दोपहर के आसपास वो जयपुर पहुंचेंगे और परसों है वो विधायक दल की बैठक हो सकती है और उसके बाद अगले एक या दो दिनों के अंदर नए मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान हो सकता है। लेकिन इससे ज़्यादा सबकी निगाह इस बात पर टिकी है कि आखिर जो निर्दलीय विधायक है वो क्या बीजेपी खेमे के अंदर जाएंगे। जैसे आप देखिए शिव विधानसभा, बाड़मेर जिले की शिव विधानसभा से जहां से आप देखिए Ravindra Singh Bhati ने एक बड़ी जीत दर्ज की है, जिस पर पूरे राजस्थान की नज़र थी। राजस्थान ही नहीं, देश भर के तमाम दिल्ली से लेकर तमाम मीडिया घरानों से लेकर इस बात को लेकर नज़र थी कि आखिर Ravindra Singh Bhati, जो कि आप देखिए नौ दिन तक बीजेपी के अंदर रहे थे और उसके बाद में जब टिकट नहीं मिला तो निर्दलीय चुनाव लड़ा, चार ट्रायंगल फाइट थी और उसमें Ravindra Singh Bhati ने तकरीबन चार हजार वोटों से जीत दर्ज की थी। उसके बाद से ही लगातार Ravindra Singh Bhati पिछले चार दिनों से जयपुर के अंदर है, जो कि हमारे सूत्र बता रहे हैं लगातार बीजेपी के नेताओं के संपर्क में है। कुछ एक नेताओं के साथ में उनकी मुलाकात हुई है। तीन दिन पहले ही सीपी जोशी से उन्होंने एक शिष्टाचार मुलाकात की थी और उसके बाद बीजेपी के बड़े नेताओं के साथ में उनकी बातचीत चल रही है, इस तरीके की जानकारी आ रही है। वहीं डॉक्टर Priyanka Choudhary जो कि बाड़मेर से विधायक है, विधायक है, वो भी उसमें जयपुर के अंदर है, वो भी लगातार बीजेपी के अंदर संपर्क में है, ऐसी जानकारी। मोटे तौर पर यह कहा जा रहा है कि जितने भी छह सात जो बीजेपी के जो समर्पित निर्दलीय है, उन्होंने अपना समर्थन है वो अंदर खाने हैं वो बीजेपी को दे दिया गया है। अब ऐसा कहा जा रहा है कि जैसे ही विधायक दल की मीटिंग होगी उसमें इन तमाम लो, लोगों को न्योता भेजा जा सकता है। उसके बाद ही पिक्चर साफ होगी कि ये बीजेपी के समर्पित है, बीजेपी ने अपने पाले में लेती है या नहीं लेती है, अगर लेती है तो किस शर्त पर लेती है, क्या कोई आश्वासन देती है मंत्री का, या तमाम चीज़ों को लेकर एक बार डिस्कशन होगा। लेकिन मोटे तौर पर यह कहा जा रहा है कि जब भी विधायक दल की बैठक होगी, यानी अगर ये परसों विधायक दल की बैठक होती है तो कल शाम को इनको निमंत्रण भेजा जा सकता है, क्योंकि अंदर खाने इन्होंने मुलाकात करके इस बात को लेकर समर्थन दे दिया है कि हम राजस्थान के अंदर बीजेपी सरकार, क्योंकि आप देखिए निर्दलीय विधायक के लिए सबसे बड़ी टास्क होती है उस इलाके का डेवलपमेंट करवाना और उसके बिना सरकार के करवाना संभव नहीं होता है। Ravindra Singh Bhati की विचारधारा तमाम तरीके से वो राष्ट्रवाद की विचारधारा पर चलते हैं, मोदी जी को अपना आइडियल मानते हैं, तो ऐसा माना जा रहा है। Priyanka Choudhary को लेकर भी तमाम तरीके से थोड़ी सी दिक्कत थी, लेकिन मोटे तौर पर ऐसा कहा जा रहा है कि प्रदेश के बीजेपी के नेता है वो लगातार ये चाहते हैं कि लोकसभा चुनाव को देखते हुए इन तमाम लोगों को साथ में लाया जाए ताकि राजस्थान के अंदर मोदी जी का जो पच्चीस का मिशन है वो पूरा किया जा सकते। तो मोटे तौर पर यह कहा जा रहा है कि इन सब तमाम, चाहे जीवाराम चौधरी हो या आप देखिए चंद्रभान आक्या जो कि जेपी नड्डा से मुलाकात की थी, और बाकी जो तमाम जो निर्दलीय है उन तमाम के बारे में ये कहा जा रहा है कि कल बीजेपी है वो जितने भी समर्थन देने वाले उनको विधायक दल की बैठक के लिए निमंत्रण भेज सकती है। मोटे तौर पर विधायक दल की बैठक के बाद में पिक्चर साफ हो जाएगी कि किससे बीजेपी ने समर्थन दिया, कौन बीजेपी के साथ में है या कौन किसे बीजेपी ने लेना पसंद नहीं किया। इन तमाम चीज़ों को लेकर अब देखिए राजस्थान के अंदर जिस तरीके से बाड़मेर जिले के अंदर बीजेपी के पास में दो सीटें हैं, एक गुड़ामालानी और पचपदरा है, बाकी दो सीटों पर निर्दलीय है और एक पर आप देखिए दो सीटों पर आप देखिए निर्दलीय है और फिर उसके बाद में कांग्रेस के पास में भी कुछ एक सीटें हैं। तो तमाम तरीके से बीजेपी के पास में आप देखिए सिवाना की भी सीट है और ये जो तमाम है, ऐसा बताया जाता है कि जिला मुख्यालय की सीट है, शिव विधानसभा है, जहां पर आप देखिए स्वरूप सिंह खारा है वो चौथे नंबर पर पहुंच गए थे। तो ऐसे में सब लोगों की इस बात को लेकर निगाह है कि क्या बीजेपी के अंदर बीजेपी को ये दोनों समर्थन देंगे, बीजेपी इन्हें इनका समर्थन है वो स्वीकार करेगी। इन तमाम चीज़ों को लेकर विधायक दल की बैठक के बाद पिक्चर क्लियर होगी। दिनेश बोरा, बाड़मेर, rajasthan Tak.